एक समय की बात है एक जंगल में बहुत सारी चिडिया घोसले बना कर रहा करते थे और सभी चिडिया साथ में मिलकर बोजन की तलास में जाया करते थे कुछ ही समय बात बरसात का मौसम सुरू होने वाला था तबी टूनी चिडिया बोलती है लग रहा है बरसात का मौसम सुरू होने वाला है उसके बाद ठंडी का मौसम आ जाएगा जंगल की सारी लकडिया भी भीग जाएगी मैं ऐसा करती हूँ कि पहले ही सारी लकडिया लाकर अपने घोसले के पास रख देती हूँ ताकि ठंड के मौसम में अपने घोसले को गर्म कर सकूँ टूनी चिडिया जंगल की और लकड़ी लेने के लिए चली जाती है तभी उसको रास्ते में गौरी चिडिया मिलती है गौरी चिडिया टूनी चिडिया से कहती है टूनी तुम इतनी जल्दी में कहा जा रही हो मुझे भी बताओ मैं भी तुम्हारे साथ चलूँगी बारिस सुरू होने वाली है तुम अकेले क्यों जा रही हो अगर तुम्हें कुछ हो जाएगा तो तुम्हारे बच्चों की देख्वाल कौन करेगा मैं भी तुम्हारे साथ चलती हूँ बड़सात का मौसम सुरू हो गया है ठंड भी आने वाली है इसलिए गौरी मैं जंगल में जा रही हूँ लकडी लाने के लिए ताकि बारिस के मौसम से पहले मैं धेर सारी लकडियां इकठा कर सकूँ क्योंकि बारिसोने के बाद सारी लकडियां भीग जाएंगी और ठंडी में हम लोग ठंड से कैसे बचेंगे हाँ टुनी तुम तु सही कह रही हो मैंने तो कभी ये सोचा ही नहीं ठीक है मैं भी तुमारे साथ चलती हूँ मैं भी धेर सारी सुखे लकडियां लाकर अपने घोसले के पास रखतूंगी ताकि ठंड के मौसम में हम अपने घोसले को अच्छे से गर्म कर सकें यह कहकर गोरी भी टुनी चिडिया के साथ लकडि लेने के लिए जंगल की ओर चली जाती है तभी जंगल में टुनी चिडिया कौवे को देखती है और बोलती है वह देखो गोरी कौवे को कोई फर्क ही नहीं पड़ रहा है ठंड के मौसम सुरू होने वाले हैं और अराम से बैठ कर फल खा रहा है हाँ टुनी तुम सही कह रही हो कवे को कोई चिंता ही नहीं है कोई फरक ही नहीं पड़ता है चाहे बारिसो चाहे ठंड पड़े वो अराम से अपने घुसले में पड़ा रहता है ना जाने घुसले में पड़े पड़े वो कैसे रह लेता है चलो टुनी कवे से थोड़ा बात क कोवा तुम यहां अराम फर्मा रहे हो ठंड का मौसम शुरू होने वाला है चलो हम लोगों के साथ लकड़ी लेकर आने वरना बारिस में सारी लकड़ियां भीग जाएंगे फिर हम लोगों को ठंड में बहुत दिक्कतों का सामना करना पड़ेगा ऐसा है टुनी तुम अपना ग्यान अपने पास क्यों नहीं रखती बिना मांगे ही सब को देती रहती हो मैंने तुम से ग्यान मांगा क्या मुझे तुम बताओगी कि क्या करना चाहिए और क्या नहीं करना चाहिए जहां जा रही हो वहां जाओ कवा तुम इतने बत्तमीज कैसे हो सकते हो तुम्हें बात करने की तमीज नहीं है तुनी तुम्हारे भलाई के लिए ही तो बोल रही है और तुम तुनी को इतना भला बुरा कैसे कह सकते हो दिन भर घोसले में पड़े रहते हो तुम कैसे रह लेते हो देखो गोरी मैं प्यार से समझा रहा हूँ तुम दोनों यहां से चली जाओ मुझे अराम से फल खाने दो अगर तुम दोनों ने मुझे परसान किया तो मैं तुम दोनों का गोसला तोड़ दूँगा कौवे की बात सुनकर तुनी और गोरी जंगल की ओर आगे चली जाती है काफी देर जंगल में घूमने के बाद तुनी और गोरी को धेर सारी सुखी लकडियां मिल जाती है वो सारी सुखी लकडियों को लेकर अपने घोसले के पास चली जाती है रात काफी हो जाती है सभी चिडिया अपने घोसले में जाकर सो जाते हैं तभी कौवा धीरे धीरे टूनी के घोसले के पास जाता है और वहां से सूखी लकडियों को चुरा कर अपने घोसले में ले जाकर छिपा देता है सुबह हो जाती है टुनी चिडिया अपने घोसले से बाहर निकलती है और वह देखती है कि उसकी सारी सूखी लकडिया उसके घोसले के बाहर से गायब है टुनी चिडिया बहुत जादा परसान हो जाती है और वह सोसती है लकडिया कौन चुरा सकता है तबी टुनी चिडिया गौरी चिडिया के पास जाती है तुमको पता है मेरे गोसले के बाहर से सारी सूखी लकडिया किसी ने चोरी कर लिया है हो नहो हमको तो लगता है कहीं न कहीं कौवे ने ही लकडी चोरी की है उसको तो कोई काम धंदा है नहीं, बस लोगों का समान चोरी करना है टुनी चिडिया उदास होकर अपने घोसले की ओर चली जाती है अगली सुबह गोरी चिडिया के घोसले के बाहर से भी सारी सुखी लकडियां गायब मिलती है कूछ समय इसी तरह बीत जाता है, ठंड का मौसम सुरू हो जाता है सारी चिडिया ठंड से परिसान हो जाती है और उधर कवा अपने घर में लकडियां जला कर अपने घोसले को गर्म कर रहा था तभी गोरी टुनी से पूलती है मैं कह रही थी ना टुनी कि सारी लकडियां दुष्ट कवे ही चोरी कर रहा था देखो कैसे मजे ले रहा है इसी बीच कवा टुनी चिडिया और गोरी चिडिया के पास जाता है और दोनों से कहता है आज मेरे घर पर पार्ती है, तुम दोनों जरूर आना और बाकी चिडियों को भी बोल देता हूँ ये भगवान किती ठंडी है यहाँ मैं जा रहा हूँ, मुझे तो बहुत ठंड लग रही है तुम्हारे घर में जा जा दुष्ट कवा, आज तु मेरे जाल में नहीं फसा तो मेरा नाम भी टूनी नहीं सभी चिडिया कोवे के यहाँ पाटी में चली जाती है और समय देखकर कोवे पर हमला कर देती है कोवा जान बचा कर किसी तरह वहां से भाग जाता है तभी जंगल में बहुत तेज बर्फ गिरने लगते हैं और कोवा ठंड से परसान होकर एक पेड़ पर बैठ कर अपनी गलती का पस्तावा कर रहा होता है मुझे ऐसा नहीं करना चाहिए था तूनी और गौरी बड़ा मेना से सुखी लकडियां लेकर आई थी मैंने उन दोनों के साथ बहुत गलत किया मैं जा रहा हूँ उन लोगों से माफी मांगने तूनी गौरी तुम दोनों मुझे माफ कर दो मैं तुम दोनों के साथ बहुत गलत किया मुझे तुम्हारी सुखी लकडियां नहीं चुरानी चाहिए थी मुझे पता चल गया है तुम लोगों ने कितने मेहनत करके इतनी सारी लकडियों को इकठा किया था मैं चुरा कर अपने घुसले को गर्म कर लिया तुम दोनों को ठंड में छोड़ दिया मुझे तुम माफ कर दो खीक है कवा लेकिन अगली बार अपनी मेहनत से काम करना क्योंकि मेहनत करने से सफलता जरूर मिलती है कौवे को अपनी गलती का ऐसास हो जाता है और कौवा मेहनत करके अपना काम सुरू कर देता है सारी चिडिया मिलकर खुसी खुसी सुखी लकडियां जला कर ठंड से बच जाती है और खुसी-खुसी जंगल में रहने लगती है दोस्तों अगर आपको चिडिया वाला कार्टून टूनी चिडिया की कहाने और मूरल स्टोरीज देखना पसंद है तो चैनल को सस्क्राइब करें और इस वीडियो को लाइक करें